तरोई की आज मैं ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो आज से पहले आपने कभी नहीं खाई होगी। ये इतनी टेस्टी लगती है कि तरोई नहीं खाने वाला भी शौक से खाएगा और उसे पता भी नहीं चलेगा कि ये तरोई से बनी है। तो फिर चलते हैं, बनाते हैं। ये रेसिपी बनाने के लिए मैं दो पीस तरोई ली हूँ। यदि आप बड़े साइज़ का तरोई ले रहे हैं तो दो पीस लें और यदि छोटे साइज़ का तरोई हो तो आप ज़्यादा ले सकते हैं। इस तरोई को बहुत सारे नाम से जाना जाता है, कहीं डोड़का बोलते हैं, कहीं परोर, कहीं नेनुआ। आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है मुझे कमेंट करके बताएँ। अब इस तरोई को हमें छील लेना है। तरोई गर्मी के सीज़न का सब्जी है, गर्मी के दिन में ही होता है, इसलिए है कि इसमें बहुत ज़्यादा पानी होता है। तरोई में पानी रहने के कारण ये ढेर सारा बनाएंगे तो थोड़ा सा बन के रेडी होता है, लेकिन आज मैं यहाँ बड़े पीस ली हूँ इसलिए दो ही पीस ली हूँ, मैं थोड़ा सा ही बना रही हूँ। अब इस तरह से हमें छिलका को उतार लेना है। अब दोनों का हमने छिलका उतार लिया है। अब इसे हमने धो भी लिया है। धो के बस इस तरह से रफली कट कर लेना है। बहुत ऐसा नहीं है कि बहुत छोटे-छोटे पीसेस में भी कट करना है, बड़े पीसेस में भी आप आसानी से कट कर सकते हैं। अब सारे तरोई कट चुके हैं। आपने देखा होगा मैं बड़े साइज़ का तरोई ली हूँ, लेकिन बीज बिल्कुल भी नहीं है, इसमें काफ़ी कम बीज रहता है। अब इस तरोई को उबालना है। उसके लिए एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में तेल नहीं डालना है, बिना तेल का इस तरह से सारे तरोई को डाल देना है और पानी भी नहीं डालना है, क्योंकि ये पानी वाला सब्जी तो ढेर सारा पानी ये छोड़ेगा। अब गलने के लिए इसमें डाल देंगे नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में दिख रहा है, लेकिन गल के ये थोड़ा सा हो जाएगा, उसी हिसाब से आप नमक दें। अब इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। अब इसे कवर करके तेज़ आंच में छोड़ देते हैं। सात से आठ मिनट में ये अच्छी तरह से गल जाएगा। अब दो मिनट हो गया, एक बार चला लेते हैं अच्छी तरह से। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा इसमें पानी छोड़ा है। बस इस पानी को हमें सुखाना है और सुखाते समय ही ये पूरी अच्छी तरह से तरोई उबल जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। अब अच्छी तरह से ये तरोई का पानी पूरा सूख चुका है। अब एक बार मिक्स कर लेते हैं, बस इतना ही सुखाना है। अब देखिए मैं चला रही हूँ, मिक्स कर रही हूँ तो हल्का हल्का नीचे चिपकने लगा, तो समझिए अब इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। बस इस तरह से हल्का हल्का मैश करना है स्पैचुला से और मैश करके गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। अब इसे हमने प्लेट में निकाल लिया। अब इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। यदि आप जल्दी में हैं तो आप पंखा के नीचे आसानी से ठंडा कर सकते हैं। अभी देखिए हमने पंखा के नीचे इसे ठंडा कर लिया है। अब एक बॉल में लेंगे एक कप दही। ये मीठा सब्जी होता है तो आप खट्टा दही भी ले सकते हैं। आज मैं यहाँ पे खट्टा दही ली हूँ। अब इस दही को विस्क से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इस दही में डाल देंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार। साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। लाल मिर्ची पाउडर डालने से कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच काला राई होता है ना, राई का पाउडर। राई का पाउडर ज़रूर से डालें, बहुत ही ज़्यादा स्वाद आता है। स्वाद के साथ साथ इसमें धांस रहता है तो बहुत ही स्वाद बढ़ाता है। अब इस दही में डाल देंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पत्ती। धनिया पत्ती से भी थोड़ा सा टेस्ट आता है। अब मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब सरसों तेल। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, यदि आपको ज़्यादा धांस वाला पसंद है तो डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे।
तरोई का रायता में तेल डालने से ज़्यादा स्वाद आता है, टेस्ट उभर के आता है, तो मेरे हिसाब से आप एक चम्मच ज़रूर से तेल डालें। अभी ठंडा किया हुआ तरोई दही में डाल देंगे और दही में डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और मिक्स करके पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ दें। तो जो हमने राई का पाउडर डाला है पूरी अच्छी तरह से फूल जाएगा। फूलने के बाद बहुत ही ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आता है, खट्टा खट्टा। गर्मी में सभी को लाइट खाना पसंद आता है तो आप इस रायते को आसानी से दाल चावल के साथ भी बना सकते हैं और यहाँ तक कि आप रोटी के साथ भी इस रायते को बना सकते हैं। अभी तरोई का रायता बन के रेडी हो गया, मैंने इसे बॉल में निकाल लिया है। यदि आप तरोई को एक ही तरह से खा खा के बोर हो गए हैं तो इस बार इस तरीके से रायता बना के ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।